बीना संगम शिवार में पिछले कई दिनों से रेत की अवैध चोरी थमने का नाम ही नहीं ले रही है, लेकिन अब अवैध मिट्टी उत्खनन का मामला सामने आया है। कहा जा रहा है कि खेत के मालिक ने अवैध उत्खनन को छुपाने के लिए पेड़ पौधे लगा कर रखे हैं। पिछले दो महीनों के भीतर खापरखेड़ा के सामाजिक कार्यकर्ता और भ्रष्टाचार निर्मूलन समिति तालुका सदस्य राजेश चौहान ने कलेक्टर कार्यालय को शिकायत की थी। उक्त शिकायत के आधार पर कामठी में राजस्व विभाग की एक टीम ने घटनास्थल की जांच की और मोज मापनी की गई, लेकिन जानकारी देने अधिकारी टाल मटोल रवैया अपना रहे थे। सूत्रों ने बताया कि प्रशासन की ओर से एक महीने पहले हुई खुदाई 2017 की दिखाने का प्रयास जारी है। अवैध खनन स्थल पर पौधारोपण कर मिट्टी उत्खनन मिटाने का प्रयास किया जा रहा है। अधिकारियों को इन सब बातों की जानकारी होने के बावजूद भी चौकसी करने में ढिलाई बरती जा रही है। ऐसी बात गांव के नागरिकों में शुरू है। आपको बता दें कि जांच में देरी कर अवैध भूमाफियों को बचाने की कोशिश की जा रही है। तेरी भी चुप और मेरी भी चुप, इस तर्ज पर जैसे भूमिका संदेहास्पद लगने लगी है। ऐसी चर्चा गांव के लोगों में दबी जबान में हो रही है, जिससे शिकायतकर्ता ने प्रशासन को मांगी गुहार करने पर कामठी के राजस्व विभाग खुदाई की गई जमीन को नापने के लिए आए। नागरिकों के बीच चर्चा है कि एक मशीन द्वारा बड़ी मात्रा में मिट्टी की खुदाई पर निपटान किया गया। इस मामले में संबंधितों पर कार्रवाई की जा रही है। प्रस्तुत जिला प्रतिनिधि ने मोबाइल द्वारा तहसीलदार पोयाम से मिट्टी उत्खनन व मोजमाप के बारे में जानकारी पूछने पर उन्होंने बताया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। INBCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से।